Hello everyone, welcome back to Defence Updesh. मेरा नाम है harshvardhan singh और आज st October के current affairs को डिस्कस करेंगे। सो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक स्कीम है जो मिड डे मील स्कीम के नाम से जानी जाती थी, आप सबको स्टूडेंट्स को ने इसके बारे में सुना होगा। अ, जो रिसेंट news है वो ये है कि पीएम पोषण स्कीम के नाम से इसको रीनेम कर दिया गया। इससे ज़्यादा हमारे को एग्जाम में नहीं पूछ सकता, बट हाँ, हावेवर इस स्कीम से जुड़े हुए जो पॉइंट्स हैं उनको एग्जाम में ज़रूर पूछ सकता है, इसलिए मैं इन पॉइंट्स को यहाँ पर लिख के दे रहा हूँ। The Union Cabinet has approved to rename, uh, the PM Poshan scheme और introduce the PM Poshan scheme. इसमें जो गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं उनमें बच्चों को मिड डे मील के तौर पर या आहार जो है वो दिया जाएगा। नाउ खास तौर से ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये स्कीम पाँच साल के लिए लॉन्च की गई है। इस तरीके के स्टेटमेंट्स पे थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा, एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेगा। CDS वगैरह के एग्जाम में गवर्नमेंट स्कीम्स वगैरह पे क्वेश्चंस रेगुलरली आते रहे हैं, तो जो भी स्टूडेंट CDS के एग्जाम देने वाले हैं, AFCAT के एग्जाम देने वाले हैं, उन लोगों को गवर्नमेंट स्कीम्स पता होनी चाहिए कि कौन सी चल रही है। The mid day meal scheme under the ministry of education आती है, ये बात ध्यान रहे, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर में आती है ये scheme. Is a centrally sponsored, centrally sponsored मतलब जिसका पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, ठीक है। ये इस तरीके की स्कीम उसके अंदर 1995 में लॉन्च किया गया था और उसके बाद में ये किस ग्रुप तक के बच्चों को शामिल करते हैं, तो ये जो है वो क्लासेस फर्स्ट से लेकर एट तक के बच्चों को दिया जाता है, जो स्कूल अटेंड करते हैं और स्कूल में एनरोल्ड होते हैं उनके हिसाब से। सेकंड चीज आ रही है CPEC, China Pakistan economic corridor, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, news है कि अफगानिस्तान इसको ज्वाइन कर ले, ऐसी बात जो है वो पाकिस्तान ने रखी है। Now Pakistan has discussed Taliban led Afghanistan government in joining the multi billion dollar China Pakistan economic corridor. CPEC corridor जो है ये चाइना के लिए एक मेजर प्रोजेक्ट है, जैसा हम आगे मैप पे देखेंगे। इस प्रोजेक्ट की हेल्प से चाइना को एक तरीके से इंडियन ओशन के अंदर डायरेक्टली एक्सेस मिलता है। अगर कल को तालिबान की गवर्नमेंट इसका अपोज करती है या फिर इसको सपोर्ट नहीं करती है, तो उस केस में चाइना के लिए ये प्रोजेक्ट खतरे में पड़ सकता है और चाइना का काफ़ी नुकसान होगा। इसलिए चाइना तो हमेशा से चाहता रहा है कि तालिबान या अफगानिस्तान में जो भी गवर्नमेंट रहे वो इस प्रोजेक्ट के फेवर में रहे। इसीलिए पहले वाली जो गवर्नमेंट थी, तालिबान से पहले जो अशरफ गनी की गवर्नमेंट थी, उस गवर्नमेंट को भी इन्होंने इस प्रोजेक्ट में जोड़ने की बात पहले भी कही थी। पाकिस्तान भी नहीं चाहता कि ये प्रोजेक्ट रुके, क्योंकि इससे पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा फंडिंग मिलती है। इसीलिए चाइना अफगानिस्तान के में जो तालिबान की सरकार है उसका भी साथ देने को तैयार है, ताकि वो इस प्रोजेक्ट में बीच में अड़ंगा ना करें। China has propose the construction of Peshawar Kabul motorway. ये केस पेशावर से काबुल को जोड़ने वाला जो रास्ता खुलाया जाएगा, इसकी बात कर रहे हैं। ये चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का हिस्सा होगा, अफगानिस्तान को कनेक्ट करेगा। The CPEC is a bilateral project between Pakistan and China. ये चाइना और पाकिस्तान के बीच में एक मेजर प्रोजेक्ट है।
एंड इसका मेजर जो ऑब्जेक्टिव है वो है पाकिस्तान के मेजर हाईवेज को, रेलवे नेटवर्क्स को और पाइपलाइंस, गैस पाइपलाइन वगैरह के हेल्प से एक तरीके से पाकिस्तान को चाइना से कनेक्ट करना by energy, industrial and other infrastructure development projects. तो ये China Pakistan economic corridor. Now majorly ये चाइना के वेस्टर्न पार्ट को या वेस्ट चाइना को जिनजैंग प्रोविंस जिसको कहा जाता है उसको पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट से जोड़ने की बात कर रहा है। वो कहाँ है? बलूचिस्तान पाकिस्तान में है, जिसके अंदर खुंजीर अब पास north parts of Pakistan, in fact ये पीओके से भी होकर गुजरता है, जिससे इंडिया को objection. It will pave the way for the China to access the Middle East and Africa from Gwadar port, enabling China to access the Indian Ocean region. इससे चाइना को डायरेक्टली इंडियन ओशन में आने का एक सीधा रास्ता मिलेगा। CPEC is part of Belt and Road Initiative, जो कि चाइना का एक बहुत मेजर प्रोजेक्ट है, बेल्ट एंड रोड उसका हिस्सा है, जो कि सेंट्रल एशिया से चाइना को और यूरोप तक जोड़ने का एक तरीके से काम करेगा। Now CPEC China Pakistan economic corridor कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, जो चाइना के ग्वादर पोर्ट तक एक तरीके से एक्सेस जो है वो चाइना को प्रोवाइड कराएगा इस रीजन के अंदर, और इससे चाइना एक तरीके से इंडियन ओशन एरिया के अंदर, इंडियन ओशन रीजन के अंदर डायरेक्ट एक्सेस बना पाएगा, जो कि चाइना से डायरेक्टली जो है वो लिंक्ड हो जाएगा। अब यहाँ पे अफगानिस्तान की काबुल से पेशावर के बीच में अगर सड़क खुल जाती है तो they can also be linked with the China Pakistan economic corridor, जिससे अफगानिस्तान में नई तालिबान सरकार अगर चाइना के फेवर की है, क्योंकि अमेरिका वगैरह तो उनको वैसे भी फेवर नहीं कर रहे, चाइना के अगर फेवर की है तो चाइना इनको पैसा वगैरह दे सकता है ताकि ये चाइना के इंटरनल मैटर में नहीं बोलें, और साथ साथ चाइना इनको अपने आप से थोड़ी सी दूरी बना के रख सके, इनसे दूर रहे, और ये एक तरीके से चाइना से पैसा लेकर उनसे उनके इंटरनल मैटर में नहीं बोलें। जैसे आपको ध्यान होगा चाइना में मुस्लिम जो हैं ग्रुप्स हैं, उइगर मुस्लिम्स वगैरह, उनके राइट्स को लेकर काफ़ी समय से चाइना पे आरोप लगते रहे कि वो उनके खिलाफ में मानव अधिकार का जो मामले आते हैं या ह्यूमन राइट वायलेशंस आते हैं उसको लेकर चाइना बहुत सारे जुल्म इन लोगों पे करता रहा है। तो उसको लेकर अगर तालिबान कल को चाइना के मुसलमान का सपोर्ट करने लगेगा तो चाइना के लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। इसीलिए तालिबान को वो अपने से जितना दूर हो सके, अपने फेवर में जितना हो सके उतना करना चाहते हैं, एंड ये उसका भी एक इंपॉर्टेंट चेन है। तो इसीलिए चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर और अफगानिस्तान का इसमें रोल, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। स्पेशली SSB जाने वाले स्टूडेंट्स को तो ये पता होना ही चाहिए कि चाइना का क्या रोल है तालिबान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के साथ में। इसी के साथ में आज के वीडियो को यहीं खत्म करेंगे। Thank you for watching, please like share and subscribe. कल गांधी जयंती की छुट्टी रखेंगे, so basically we will meet on Monday. Monday को नेक्स्ट क्लास में अपलोड करूँगा। Thank you.